Welcome to my YouTube channel. आप सबों का हमारे इस YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम मुख्य सेविका के लिए MCQ series शुरू करने जा रहे हैं। तो इस सीरीज को शुरू करने का उद्देश्य क्या है? हम सब जानते हैं कि मुख्य सेविका का जो एग्जाम होने वाला है वो MCQ base ही होगा। अब ऐसा है कि अगर हम सिर्फ थ्योरी क्लास करते जाते हैं, जैसे कि आपको ड्राइविंग सीखनी है और घर बैठे हम आपको कितनी भी अच्छे से अगर हम बता दें उसका रूल रेगुलेशंस कैसे चलाया जाता है, तो भले ही कितने अच्छे से आपको जानकारी हो जाए कार चलाने की, लेकिन आप कार चलाने में अक्षम ही होंगे। कारण ये है कि आपने प्रैक्टिस नहीं करी है। तो सबसे बेस्ट वे क्या है कार सीखने की? आपके बगल में कोई जो है ट्रेंड व्यक्ति बैठ जाए और आपको चलवाते हुए ले जाए कहीं पे, जहाँ ज़रूरी हो वहाँ आपको सिखाते हुए चले। तो इसी को ध्यान रखते हुए मैंने ये कोशिश किया है कि MCQ question को आपको जो है फुल डिटेल में, ताकि आपका कंसेप्ट भी बिल्ड होता चले और एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चन आप सॉल्व करने में सक्षम हो सको। तो इसी उद्देश्य से मैंने एक MCQ series लाने की, मतलब आप लोग के लिए लाने का प्रयास किया है। अगर अच्छा लगे तो बताइए, मैं आगे भी ये सीरीज को कंटिन्यू रखूंगा। चलो शुरू करते हैं आज की सीरीज को। क्वेश्चन नंबर 1 है, मानव शरीर में ग्लूकोज का अधिक होने पर वह निम्नलिखित में से किस रूप में संग्रहित रहता है? आप लोगों को पता होगा कि हमारे खाने में 3 मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, जैसे प्रोटीन, कार्ब्स यानी कार्बोहाइड्रेट और वसा। इसमें से जो कार्ब्स होते हैं वही आगे चल के ग्लूकोज बनाते हैं और ग्लूकोज जो है हमें इंस्टेंट एनर्जी देता है। जैसे आपको दौड़ना है तो दौड़ने के लिए एक फ्यूल शरीर में चाहिए ना, वो फ्यूल कहाँ से आता है? ग्लूकोज से। तो मान लो कि आपके शरीर में ग्लूकोज तो बहुत अधिक आ गया, लेकिन आप कोई फिजिकल काम कर नहीं रहे हो, ठीक है। जैसे ठंड है, आप ठंड में अगर बैठे हो और खूब अधिक मात्रा में ग्लूकोज ले रहे हो तो वो ग्लूकोज फिर जाएगा कहाँ, क्योंकि आप उसका यूज तो कर नहीं रहे हो। तो उस स्थिति में क्या होता है, जैसे आप मान लो चीनी को आप मिठाई बनाने के लिए क्या करते हो, चाशनी बनाते हो चीनी से, उसको गर्म करके, और फिर मिठाई बनाने के बाद जब चाशनी बच जाती है तो उसका क्या करते हो, उसको वापस हम क्या करते हैं, उसको एक क्रिस्टल के रूप में चाशनी को जमा लेते हैं, है कि नहीं? चाशनी को एक क्रिस्टल के रूप में जमा लेते हैं और जब कभी हमें ज़रूरत पड़ती है वापस से चाशनी की, तो उस क्रिस्टल को हम फिर से गर्म करके चाशनी प्राप्त कर लेते हैं, है ना। तो उसी प्रकार ग्लूकोज को हम क्या करते हैं, जब जरूरत नहीं होती है ग्लूकोज की शरीर में, तो उसे ग्लाइकोजन, ये ग्लाइकोजन के रूप में हम जमा कर लेते हैं। और जब शरीर में ग्लूकोज की कमी होती है तो क्या होता है, ग्लाइकोजन वापस टूट के ग्लूकोज में बदल जाता है और शरीर को एनर्जी प्रोवाइड कर देता है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? Option C, glycogen.
क्वेश्चन नंबर 2, इनमें से कौन सा बॉडी बिल्डिंग फूड नहीं है? देखो बॉडी बिल्डिंग फूड क्या होता है? बॉडी बिल्डिंग जिससे आपके शरीर का निर्माण होता है, जिससे आपके जो है मसल्स जो है डेवलप होते हैं। तो बॉडी बिल्डिंग के लिए जैसे मैंने अभी बताया कि भोजन में तीन मुख्य अवयव जो होते हैं, प्रोटीन, कार्ब्स और वसा। तो इसमें वसा और कार्ब्स जो है आपको एनर्जी देते हैं, लेकिन प्रोटीन क्या करता है, वे शरीर का निर्माण करता है और जो टूटे फूटे कोशिका होते हैं उसकी मरम्मत करता है ये। तो यहाँ बॉडी बिल्डिंग की बात हो रही है, तो बॉडी बिल्डिंग कौन करेगा, यानी प्रोटीन। तो बॉडी बिल्डिंग फूड कौन होगा जिसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक हो। तो अब देख लेते हैं, क्या फल में प्रोटीन की मात्रा अधिक है? मीट में है, मीट में बहुत अधिक है, दाल में भी बहुत अधिक है, और अंडा में भी तो है ही। लेकिन फल में जो है कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक है, इसमें विटामिन बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है। लेकिन प्रोटीन जो है ना, प्रोटीन इसमें कम या फिर ना के बराबर ही पाई जाती है, जिसकी वजह से फल को हम वेट लॉस वाले फूड में गिन सकते हैं। अगर आपको वजन कम करना हो तो फल के साथ आप जा सकते हैं। इसके अतिरिक्त हेल्दी लाइफ स्टाइल के लिए भी फल बहुत ज़रूरी है। लेकिन आपको अगर बॉडी बिल्डिंग करनी है तो ये सब मीट, दालें और अंडा ये आपके लिए उपयोगी है। ठीक है, समझ गए क्यों उपयोगी है? क्योंकि इसमें प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में है। कोई भी चीज़ जिसमें प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में होगी वो आप बॉडी बिल्डिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, चलो, निम्नलिखित में से कौन सा मैक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं है? अब एक बात समझ लो, ये मैक्रो और माइक्रो इसको अच्छे से समझ लेना। ठीक है, देखो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं। माइक्रो मतलब सूक्ष्म, बहुत कम, और मैक्रो में वृहद। तो इसको वृहद पोषक तत्व बोल सकते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स को। और ये तीन होते हैं भोजन में, कौन कौन? कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और वसा। यानी जिसकी शरीर में अधिक मात्रा में जरूरत हो। कार्बोहाइड्रेट्स बहुत अधिक मात्रा में शरीर को जरूरत होती है, वसा की भी जरूरत होती है और प्रोटीन की भी जरूरत होती है अधिक मात्रा में। लेकिन विटामिन की जो है ना जरूरत बहुत ही कम मात्रा में होती है। इसी कारण इसको क्या कहते हैं हम? माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, यानी सूक्ष्म पोषक तत्व, यानी इसकी बहुत ही सूक्ष्म मात्रा शरीर को चाहिए। तो यहां पूछ रहा है कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब कौन नहीं है, तो विटामिन है ना, विटामिन।
अब देखो निम्नलिखित में से कौन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, वही सेम क्वेश्चन है, मैं बता चुका हूँ। विटामिन, ये सब तो माइक्रो है, दोनों में अंतर समझ रहे हो, ये माइक्रो है और ये मैक्रो है। मैक्रो मतलब क्या होता है? मैक्रो मतलब क्या होता है? वृहद, और माइक्रो मतलब सूक्ष्म। दोनों में महीन अंतर है, आप अच्छे से समझ लेना। पढ़ते हैं ना हम लोग micro economics, macro economics, relate कर लेना इससे। अब देखो पोटेशियम तत्व का प्रतीक क्या है? पोटेशियम, पोटेशियम P, K, दोनों या नन। देखो पोटेशियम तत्व जो है वैसे तो सुनने में लगता है कि P से होना चाहिए, इसका प्रतीक P होना चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन का O होता है, कार्बन का C होता है, तो पोटेशियम का P होना चाहिए। लेकिन देखो इसका प्रतीक K होता है। अब ऐसा क्यों होता है तो मैं ये भी बता देता हूँ। क्योंकि पोटेशियम का लैटिन जो नाम है ना वो है कैलियम। क्या नाम है इसका? कैलियम। तो कैलियम की वजह से इसका जो है प्रतीक क्या है? के, क्योंकि कैलियम किससे लिखा जाता है? के से। इसका प्रतीक क्या हो जाएगा? के, यानी ऑप्शन बी। किस विरेचक से हाइपोकैलेमिया हो जाता है? अब देखो यहां से समझना बहुत जरूरी है। देखो अगर कहीं पे भी हाइपो अगर लिखा हो तो समझ जाओ कि उसकी मात्रा कम, और अगर हाइपर की बात हो तो उसकी मात्रा अधिक। और आगे वाले देख लो, ये कैलेमिया है ना, मैंने अभी बताया कि पोटेशियम को क्या कहा जाता है? कैलियम। ऊपर बताया है ना मैंने कि पोटेशियम को ही क्या कहा जाता है लैटिन भाषा में? कैलियम। तो यहाँ कैलीमिया है, यानी ये पोटेशियम की बात हो रही है, और हाइपो, हाइपो मतलब कम, यानी शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाने की बात हो रही है हाइपोकैलेमिया में। हाइपोकैलेमिया में क्या हो जाएगी? शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाएगी। तो बोलता है क्वेश्चन कि इस विरेचक से हाइपोकैलेमिया हो जाता है, यानी निम्नलिखित में से किसके कारण, क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किसके कारण शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है। अब देखो क्वेश्चन ऐसे क्या पूछ रहा है, किस विरेचक से हाइपोकैलेमिया हो जाती है, लेकिन देखो इसको अच्छे से स्पष्ट करते हो तो क्या आता है कि निम्नलिखित में से किसके कारण शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है। तो देखो ये जो अरंडी का तेल है ना, ये हाइपोकैलेमिया के लिए जाना जाता है। अब ये क्यों होता है ये समझ लो। शरीर में पोटेशियम की मात्रा अगर बढ़ जाएगी ना तो आपकी धड़कन जो है अनियमित हो जाती है, ठीक है, धड़कन अनियमित हो जाती है। तो उस स्थिति में चूंकि पोटेशियम की मात्रा बहुत अधिक है तो उसको कम करना जरूरी हो जाता है, तो उसके लिए अरंडी के तेल का उपयोग किया जाता है। इसके उपयोग करने से शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है और आप जो है फिर ठीक हो जाते हैं। और कभी कभी क्या होता है, अभी मैं बताऊंगा हाइपरकैलेमिया। हाइपरकैलेमिया में क्या होता है कि मतलब अभी ऊपर है ही क्वेश्चन में, उसी पे चलता ही हूँ। देखो, हाइपरकेलेमिया के उपचार हेतु उपयोग की जाने वाली ड्रग्स है। देखो हाइपरकेलेमिया, अभी मैंने बताया ना कि कैलेमिया मतलब पोटेशियम, हाइपर यानी शरीर में कैल्शियम पोटेशियम की मात्रा क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। फिर से वही बात है ना कि उपचार हेतु उपयोग की जाने वाली ड्रग्स कौन सी है, यानी अगर शरीर में हाइपरकेलेमिया यानी अधिक मात्रा में पोटेशियम हो जाए तो उसके उपचार के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे। एक तो अभी जस्ट बताया मैंने, अरंडी के तेल का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, और दूसरा कैल्शियम ग्लूकोनेट, इसका भी उपयोग करके हम हाइपरकेलेमिया का उपचार कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाइपोग्लाइसेमिक एजेंटों का उपयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है। फिर से देखो, हाइपो यानी कम होगी, अभी मैंने ऊपर बताया है हाइपो मतलब कम, और ग्लाइसेमिक मैंने क्या बताया था, ग्लाइकोजन, ग्लूकोज जो है संग्रहित जब होता है किस रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में, तो ग्लाइसेमिक यानी ग्लूकोज से जुड़ा है, तो हाइपोग्लाइसेमिक यानी शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को कम करना। समझ रहे हो इसका मतलब? ऐसे करके तोड़ लिया करना एग्जाम में, वरना कंफ्यूज हो जाएगा। तो हाइपोग्लाइसेमिक एजेंटों का उपयोग यानी ऐसे एजेंट जो शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को कम करते हैं, उसका उपयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है। अब तुम ही बताओ, ऐसे एजेंट जो शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को घटाएंगे वो किसके लिए उपचार में लाया जाएगा? मोटापा के लिए बिल्कुल नहीं, डेंगू के लिए बिल्कुल नहीं, मधुमेह के लिए। चूंकि मधुमेह में क्या होता है, शरीर में ग्लूकोज का स्तर बहुत अधिक हो जाता है, ठीक है, तो इसी के उपचार के लिए लाया जाएगा ना, क्योंकि ये शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को कम करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी, यानी मधुमेह। मधुमेह को अभी मैं बता देता हूँ कि इसका जो एक नॉर्मल रेंज है ना, अगर आप फास्ट में रहते हो यानी उपवास में खाली पेट अगर हो तो आपका जो आएगा मतलब स्तर वो लगभग 70 से लेके, ठीक है, इसको मापते हैं mg, ठीक है, बाय DL, इसमें मापते हैं, ये 70 से लेके 130 तक mg bye DL। अब ये फास्टिंग के दौरान है, जब आप कुछ खाए पिए नहीं होते हो तब। अगर आप स्वस्थ व्यक्ति हो तो इसी रेंज में आपका जो है ये आएगा। लेकिन खाने के बाद अगर आप जांच करवाते हो शुगर की तो ये आ सकता है आपके 180 से अगर कम, 180 mg अगर इतना आता है, इससे कम आता है तो 180 mg पर डेसीलीटर अगर आता है तो आप स्वस्थ हो। अगर इससे अधिक आ जाता है तो आप डायबिटीज के शिकार हो सकते हो, ठीक है।
अब ये समझ लेना, ये DL क्या है, ये डेसीलीटर है, ये मिलीग्राम है, ठीक है, डेसीलीटर है। यहाँ डेसीलीटर को हम ये भी बोल सकते हैं, जैसे 1 लीटर है, 1 लीटर का 10वां भाग, ठीक है। चलो, निम्नलिखित सभी कारकों के कारण हाइपोक्सिया हो सकता है सिवाय की। अब देखो फिर से देखो, हाइपो ये क्या है, ऑक्सिया, यानी हाइपो मतलब मात्रा कम, और ऑक्सिया, ऑक्सिया किससे बना है, ऑक्सीजन से, ठीक है। तो यानी ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी यहाँ पे। ऐसे पकड़ना सीख जाओ, ठीक है, ऐसे पकड़ना सीख जाओगे ना तो ये अपने आप हार्ड से हार्ड क्वेश्चंस जो दूसरे बच्चे समझ, उनको लगेगा कि कितनी हार्ड क्वेश्चन आ रही थी एग्जाम में, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आया, और आपको लगा कि ये कितना ही ईजी था। जैसे ही देखा आपने हाइपो यानी मात्रा कम और ऑक्सिया मतलब ऑक्सीजन की मात्रा कम, ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित सभी कारकों के कारण हाइपोक्सिया हो सकता है सिवाय की, यानी किसके कारण ऑक्सीजन की मात्रा शरीर में कम हो सकती है। अब एक बात तो ऑप्शन, सांस की समस्या, अगर शरीर मतलब आपको सांस की समस्या है, सांस लेने में दिक्कत है, तो क्या ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी कि नहीं? बिल्कुल होगी, आप सांस ही नहीं सही से ले पा रहे हो। दूसरा, हीमोग्लोबिन में वृद्धि, हीमोग्लोबिन में अगर वृद्धि हो जाती है तो क्या ये समस्या होगी? बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को हर एक मतलब जितने भी शरीर के पार्ट हैं उसमें पहुंचाता है, तो इसकी मात्रा में कमी होगी तब तो हाइपोक्सिया होगी। अगर वृद्धि होती है तो क्या होता है, हाइपोक्सिया को ख़त्म किया जाता है, मतलब ये ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करके शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाता है, यानी इसका उत्तर बी ही हो जाएगा। घटा हुआ हीमोग्लोबिन, यही बताया ना, ये हाइपोक्सिया का कारण है, और रक्त की आपूर्ति में कमी, ये भी हाइपोक्सिया, यानी इसके कारण भी ऑक्सीजन की कमी होगी शरीर में, यानी हीमोग्लोबिन की वृद्धि, ये आंसर हो जाएगा इसका। समझ पा रहे हो, मेरी बात को रिलेट कर पा रहे हो ना? फिर भी अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट करना नीचे, ठीक है। निम्नलिखित में से किस बीमारी के इलाज में कोबाल्ट के समस्थानिकों का उपयोग किया जाता है? अब देखो, क्या तुम्हें समस्थानिक मतलब पता है कि समस्थानिक किसे कहते हैं? कभी कभी क्या होता है कि किसी एक ही तत्व के दो परमाणु होते हैं, ठीक है, और दोनों तत्व के परमाणु जो मतलब होते हैं उनकी परमाणु संख्या तो समान होती है, लेकिन क्या होता है उनकी मास नंबर जो द्रव्यमान संख्या वो अलग अलग होते हैं। अब जो लोग थोड़ी केमिस्ट्री पढ़े होंगे उनको पता होगा परमाणु संख्या क्या होती है, द्रव्यमान संख्या क्या होती है। जो नहीं पढ़े होंगे वो रिलेट नहीं कर पा रहे होंगे, तो एक मुझे लगता है कि थोड़ा सा मैं मतलब डिटेल में चल के आपको बता दूं कि किसी परमाणु में जितने प्रोटॉन की संख्या है वो उसका परमाणु संख्या कहलाता है, ठीक है, यानी नंबर ऑफ नंबर ऑफ प्रोटॉन, ठीक, क्या कहलाएगा? परमाणु संख्या। क्या कहलाएगा? परमाणु संख्या, ठीक है। और मास नंबर कहाँ लिखूं मैं, यहीं पे लिख देता हूँ। ये मास नंबर, ये क्या होता है? प्रोटॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, न्यूट्रॉन की संख्या, ठीक है। तो कोबाल्ट का मतलब कोबाल्ट में भी यही होता है कि कोबाल्ट के दो समस्थानिक होते हैं। देखो कोबाल्ट की परमाणु संख्या मेरे ख्याल से 27 है शायद, ठीक है। कोबाल्ट की परमाणु संख्या जो है 27 है, यानी इसमें प्रोटॉन की संख्या 27 है। और इसका एक समस्थानिक है, इसको कोबाल्ट 60 बोलते हैं हम। और ये जो है ना, ये रेडियो एक्टिव तत्व है, ठीक है। ये बीटा किरणों का जो है, हम पढ़ते हैं ना, रेडियो एक्टिव तत्व जो है तीन प्रकार के किरणों का जो है उत्सर्जन करता है, अल्फा, बीटा, गामा। तो ये बीटा का उत्सर्जन करता है, जिसके कारण ये कैंसर का जो है इलाज में सहायक होता है। यहाँ पे हम समस्थानिक बता रहे थे कि ये देखो इसमें परमाणु संख्या क्या हो जाएगी 27, तो इसकी भी परमाणु संख्या क्या 27। क्यों? क्योंकि परमाणु संख्या तो दोनों में समान होते हैं। अब द्रव्यमान संख्या अलग अलग होते हैं, यानी इसमें जो है न्यूट्रॉन कितने, इसमें न्यूट्रॉन हो जाएंगे 32 और इसमें न्यूट्रॉन कितने हो जाएंगे 33। इसी कारण ये इसका जो है परमाणु द्रव्यमान जो है कितना हो जाता है 60, ठीक है। और इसका जो है कितना हो जाएगा 59, यानी कोबाल्ट का मास नंबर 59 होता है। और ये दोनों चूंकि परमाणु संख्या तो समान है ना, ये 27 27, इसी कारण इनको क्या कहा जाता है समस्थानिक। आप समझ गए समस्थानिक क्या होती है? अगर किसी परमाणु के परमाणु संख्या समान है और द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न है तो वो क्या कहलाते हैं समस्थानिक। और अगर द्रव्यमान, कभी कभी क्या होता है द्रव्यमान संख्या समान हो जाएगी, परमाणु संख्या भिन्न भिन्न, तो वो समभारिक कहलाते हैं, ठीक है। खैर आपको इतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, आपको केमिस्ट्री नहीं पढ़नी है, तो आप ये समझ लो कोबाल्ट का जो समस्थानिक है कोबाल्ट 60, ये कैंसर के उपयोग में सहायक होता है। और ये कौन सा किरण उत्सर्जित करता है तो बीटा किरण, ठीक है। और नीचे जो सबसे इंपॉर्टेंट है शेयर एंड सब्सक्राइब। अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब।
और अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो या फिर अच्छी ही लगी हो तो आप बताइए, हम ये सीरीज को मैं जारी रख सकता हूँ। और आगे से मैं सोच रहा हूँ कि 30-30 क्वेश्चन को ऐसे करके सॉल्व कराऊँ, ताकि जल्द से जल्द कम से कम 3-4 हज़ार क्वेश्चन जो है 1-2 महीने के अंदर मैं आपको प्रोवाइड करा सकूँ। क्योंकि आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस का अभ्यास करोगे उतने आप परफेक्ट होते चले जाओगे। मुख्य सेविका में है ही क्या, 10-20 चैप्टर है। अगर आप मान लो कि 4-5 हज़ार क्वेश्चन का अच्छे से अभ्यास कर लेते हो तो कुछ बचेगा क्या? जैसे डिटेल से मैं बता रहा हूँ, आप समझते चले जाओ। एक बार अगर समझ ना आई तो दूसरी बार फिर से रिप्ले करके देख लो, अच्छे से समझ आ जाएगी। मैं तो कोशिश करता हूँ कि हर एक जितने भी क्वेश्चन है ना उसके अंदर जा जा के एकदम अच्छे से उस क्वेश्चन का इलाज कर दूँ। ठीक है, चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।